दोस्तों जर्नी ऑफ सिविल इंजीनियर का ये पार्ट एट है, जिसमें हम बात करने वाले हैं जो भी पॉलिटिक्स होती है जब हम साइट पे जाते हैं एज ए फ्रेशर, क्या पॉलिटिक्स होती है, कैसे काउंटर करना है, कैसे मोटिवेटेड रहना है, वो बात करेंगे और अपना लाइफ एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगा जो जब एज ए फ्रेशर में गया। उसके बाद हम बात करने वाले हैं जो साइट पे सबसे ज़्यादा डिमांडेड जॉब्स हैं, उनका नाम लूँगा मैं। Building control surveyor, nuclear civil engineer, ये सब चीज़ें कौन कौन सी डिमांड है साइट पे। फिर हम बात करें बिल्डिंग कंट्रोल सर्वेयर का काम क्या होता है, क्योंकि काफ़ी लोगों को इसके बारे में नहीं पता और एक नई जॉब ही आप इसके लिए रेडी हो सकते हो, तैयार कर सकते हो, ये बात करेंगे। फिर हम बात करने वाले हैं कि जो स्किल्स आपको चाहिए होती हैं साइट पर, वो मैं बात करूंगा। और फिर हम बात करेंगे जब आप साइट पे पहुंच जाते हो कैसे आप सीख के बढ़ सकते हो, क्योंकि वही टाइम होता है तीन महीने के अंदर आपको सब कुछ सीख के ग्रो आपका डिसाइडेड हो जाता है, क्योंकि प्रोबेशन पीरियड भी रहता है, डिसाइडेड हो जाता है कि आप किस करियर हाइट पे जाने वाले, क्योंकि सीखना हर चीज़ कोई सीख के नहीं जाता है। आप आप एक्सपीरियंस हो तब भी आपको डेली नया नया आप साइट पे सीखते रहोगे, वो भी बात करने वाले हैं आज हम इस वीडियो में। तो स्टार्ट सबसे पहले मैं करूंगा जो क्या होती है पॉलिटिक्स होती है साइट पे, उसको कैसे काउंटर करना है। जैसे देखो एज ए फ्रेशर जब कोई साइट पे जाता है, ये और मैं कोई डिमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ, हर साइट पे हर कंपनी पे ये नहीं होता है, कुछ कंपनीज में ये देखा जाता है जो एम्प्लॉय जाएगा, फ्रेशर जाएगा, ठीक है, जब साइट पे पहुंचते हैं जो सीनियर्स होते हैं वो शायद आपको आ, कुछ डिमोटिवेट कर सकते हैं, तो उस चीज़ को आपको कभी नहीं लेना, क्योंकि हर बंदे का working life, working style, knowledge सब अलग अलग होता है, तो आपकी लाइफ अलग होगी। कभी भी कोई आपको गाइड करे, मतलब अगर नॉलेज के रिलेटेड कर रहा है तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर डीमोटिवेट साइड पे कर रहा है तो नहीं करना। क्यों ये टॉपिक बनाने का सोचा है, क्योंकि मोस्टली मैंने देखा है जब साइट पे फ्रेशर civil Engineer जाता है वो दो से तीन महीने, ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम छः महीने के बाद जॉब छोड़ देते हैं, और ये थर्टी फोर्टी परसेंट केसेस होते हैं। आप हम में से कुछ इंजीनियर हो गए, इवन जब मैं एज ए फ्रेशर गया तो कुछ दिन बाद ये थॉट आया था कि शायद ये कुछ टफ है मेरे लिए, मैं नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि बारह से तेरह घंटे जॉब हो रही थी, बिल्डर कंपनी थी और कभी कभी डे नाइट भी था, तो काफ़ी टफ रहा। लेकिन जुटे रहे, सोचा था कि स्किल्स गेन करने, उसके बाद मैं अपने आप ग्रो करते जाएंगे, धीरे धीरे सब कुछ सीखा, स्किल ग्रो गेन किए, बढ़ते गए और आज यहाँ पे हैं। तो काफ़ी चीज़ें सीख सकते हो आप साइट पर। और जैसे बीच में मैंने बोला भी कैसे आप साइट पे जाके सीख सकते हो, तो काफ़ी ऑप्शन है, हर वीडियो में बोलता हूँ, यूट्यूब जहाँ आप काम कर रहे हो वहाँ से एम्प्लॉय से काम देख के सब चीज़ें होती हैं, गो I S codes हैं, मैं बताने वाला हूँ स्किल क्या ज़रूरत पड़ने वाली है और क्या क्या सीखना है। अगर आप जॉब पे पहुँच चुके हैं, ग्रोथ नहीं हो रही है, क्या सीखना क्या क्या है, वो भी मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। तो काफ़ी ऑप्शन होते हैं सीखने के। यहाँ क्लियर हो गया पॉलिटिक्स क्या होती है। देखो आपको नॉलेज तो होता है लेकिन प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं होता, और जो वहाँ पहले से प्रेजेंट है, इवन जो फोरमैन रहेगा, सुपरवाइजर रहेगा, मिस्त्री रहेगा, उनको प्रैक्टिकली नॉलेज ज़्यादा होता है आपसे।
तो एक दो महीना लगता है, थोड़ा मजाक भी उड़ाएंगे, वो भी काउंटर सहन कर लेना, कुछ नहीं है। फिर थोड़ा आ, मतलब स्किल्स कुछ सीखनी पड़ेंगी, पूछ के भी आप सीख सकते हो। कुछ ऐसा नहीं है वहाँ लो फील करना है कि आपने चार साल डिग्री की है तो मैं किसी फोरमैन से नहीं पूछूंगा, सुपरवाइजर से नहीं पूछूंगा, सबसे पूछना है, सबसे सीखना है। तीन महीने बाद आप ही उनको सिखा रहे होंगे, ये गारंटी होती है, हर साइट पे ये होता है। और पॉलिटिक्स ये होती है, एक चीज़ हमेशा याद रखना, जो भी आप वर्क करो उसको ये मत सोचना कि अपने आप जो सुपीरियर सीनियर होंगे उनको पता चल जाएगा। शो करो कि मैंने ये काम किया है और मतलब डायरेक्ट लिंक रखो। देखो ऐसी छोटी कंपनीज में ये नहीं होता कि आपके साथ जो सीनियर इंजीनियर होगा उससे लिंक होगा, आपका प्रोजेक्ट मैनेजर के साथ, डायरेक्टर के साथ डायरेक्ट लिंक हो सकते हैं। तो वहाँ तक आ, काम पहुँचे तो अच्छी चीज़ है, मतलब आपका आपका जो क्रेडिट होगा आपको मिले तो उससे अच्छी ग्रोथ भी मिलती है और आपका काम का जो आपने काम किया उसका बेनिफिट भी रहता है। क्लियर, यहाँ तक क्लियर हो गया। अभी हम बात करते हैं जो अभी जॉब प्रेजेंट है इंडस्ट्री में और डिमांड होने वाली है, क्योंकि 2025 से लेकर 35 तक काफ़ी ज़्यादा डिमांड होने वाली है। जीडीपी बढ़ रही है धीरे धीरे और काम डेवलपिंग कंट्री है इंडिया हमारी, तो काम भी काफ़ी ज़्यादा रहने वाला है। तो जॉब की मैं बात कर लेता हूँ, उसके लिए प्रिपरेशन करो ऐसी जॉब के लिए जो आपको मैं मैं भी अभी तक नहीं पता होंगी, क्योंकि बच्चों को सिर्फ planning engineer, building engineer, site engineer ये सब चीज़ें पता है, तो मैं थोड़े क्लियर आउट आपको कर देता हूँ। देखो सात से आठ जॉब रोल बताने वाला हूँ, ऐसे तो काफ़ी होते हैं, मैं बेसिक बताऊंगा। बिल्डिंग कंट्रोल सर्वेयर, ये सुना है आपने building control surveyor? Building control surveyor क्या होता है, इसकी डिमांड गवर्नमेंट कंपनीज में काफ़ी ज़्यादा रहती है। देखो जो बिल्डिंग होती है, आपको पता है जो अनसेफ बिल्डिंग है, जैसे मुंबई ने मुंबई में काफ़ी बिल्डिंग गिरती रहती है, हिमा, हिमाचल में, दिल्ली में पुरानी ओल्ड बिल्डिंग होती है वो गिर जाती हैं। उनकी मतलब देख रेख कौन करता है कि ये बिल्डिंग रखने लायक है या पहले ही तोड़ देनी चाहिए, फ्यूचर में कुछ इसमें नहीं, वो बिल्डिंग कंट्रोल सर्वेयर करता है। उसका काम क्या होता है, जो भी अनसेफ बिल्डिंग होती है उनको इंस्पेक्ट करना है कि ये रखने लायक है, मेंटेनेंस लायक है, ये सब चीज़ें देखता है वो, इंस्पेक्शन करता है कोई भी साइट है कि उधर construction प्रोसेस सही चल रहा है नहीं चल रहा है, कोई सुजेस्ट करता है चीज़ें कि इस चीज़ को हम अच्छे से इंप्रूव कर पाएंगे नहीं करेंगे। ये वीडियो नहीं आज, मतलब बिल्डिंग कंट्रोल सर्वेयर भी एक जॉब ऑप्शन आप बना सकते हो। फिर कंसल्टिंग civil इंजीनियर जो होता है, जो कंसल्टेंट देता है, मतलब जिसको कंप्लीट नॉलेज है, कंसल्ट कर रहा है बच्चों को, बच्चों को क्या जो भी काम हो रहा है उसकी कंसल्टिंग एक फर्म वो खोली है या आप किसी कंपनी के साथ काम कर रहे हो, ये दोनों हो गया। फिर कैड टेक्नीशियन हो गया, ऑटो कैड का नॉलेज, ये सब डिजाइनिंग फील्ड में। फिर हम कॉन्ट्रैक्टिंग civil इंजीनियर बोल सकते हैं और ठेकेदार आप बोल सकते हो, या कॉन्ट्रैक्ट किसी वर्क का कॉन्ट्रैक्ट लेना, ये सब आप। Site engineer, design engineer, water resource engineer ये भी होता है, स्ट्रक्चर इंजीनियर हो गया। फिर urban planning, urban development, rural planning, rural development, ये सब पोस्टें होती हैं और आप इसमें एमटेक भी कर सकते हो और इसमें डिप्लोमा कोर्स भी कर सकते हो अर्बन प्लानिंग में, क्योंकि रिक्रूटमेंट निकलती रहती है गवर्नमेंट जॉब इसके लिए। तो ये सब चीज़ के लिए भी आप प्रिपरेशन कर सकते हो, इस चीज़ को भी अपनी फील्ड बना सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। बाकी हम स्किल्स की बात करें, आपको साइट पे जाके क्या स्किल सीखनी है अगर आपको जॉब मिल गई है। अगर जॉब नहीं मिली है तो पहले ही प्रिपरेशन करते रहो, वो इंटरव्यू में भी काम आ जाएगी और साइट पे जाके भी वो काम आएगी। देखो सबसे पहली चीज़ होती है मैथमेटिक्स की स्किल्स, जो मैथ्स की स्किल्स होती हैं, वॉल्यूम, एरिया, ये सब चीज़ निकालना, क्योंकि मैथ की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली है साइट पे जाके। जैसे साइट पे जाओगे ना तो जो भी चीज़ें होंगी मैथ से काफ़ी रिलेट करेंगे, तो मैथ्स अपना थोड़ा ताकतवर कर लो, कंट्रोल कर लो, क्योंकि प्लानिंग, बिल्डिंग, हर चीज़ में मैथ है। मतलब civil इंजीनियरिंग एक मैं बोल सकता हूँ ट्वेंटी से थर्टी परसेंट मैथ यूज़ होने वाला है, तो मैथ आपको आना चाहिए। जो भी बिल्डिंग मटेरियल्स होते हैं, कुछ भी बिल्डिंग मटेरियल है जिससे हमारी construction हो रही है, बिल्डिंग बन रही है, उसके टेस्ट ये आपको I S code में मिल जाएंगे, हमारी website civil site visit dot com में मिल जाएंगे, गूगल पे मिल जाएंगे, यूट्यूब पे मिल जाएंगे, हमारे चैनल पे इवन प्रैक्टिकल पूरे टेस्ट किए हुए हैं। मटेरियल जो होता है, बेसिक मटेरियल जो साइट पे यूज़ होता है, उसके प्रैक्टिकली मैंने प्रोसीजर वाइज टेस्ट किए हैं, वो भी मिल जाएंगे। सॉइल की इन्वेस्टिगेशन कैसे करते हैं उसके भी टेस्ट है हमारी वेब। और civil site visit इसी पे काम ही इसी पे कर रहा है कि बच्चों को स्किल मिल सके। जो मैं सी चीज़ सीख के आ रहा हूँ साइट से या सीख रहा हूँ, वही इस चैनल पे मिल रहा है और वही डिमांड है इंडस्ट्री में, किसी भी construction इंडस्ट्री में छोटे एज ए साइट इंजीनियर जाते हो आप, तो वो वो चीज़ें सीख के रखो, काफ़ी काम आएंगी साइट पे आपको जाके ये। फिर हम बात करते हैं सॉइल की इन्वेस्टिगेशन कैसे करते हैं, वो सब भी चीज़ें जो यूज़ होता है, सर्वेइंग इंस्ट्रूमेंट होते हैं हमारे जो, उनका कैसे यूज़ करना है, वो चीज़ें आपको आनी चाहिए। सर्वेइंग इंस्ट्रूमेंट, ऑटो लेवल हो गया, टोटल स्टेशन हो गया, थियोडोलाइट, इस पर भी वीडियो है चैनल पे। ये सब चीज़ें मैं दस चीज़ें आपको बताऊंगा, दस की दस चीज़ें हमारे चैनल पे हैं और यही डिमांड पड़ती है साइट पे जाके, कुछ ज़्यादा नहीं पड़ता। स्टैंडर्ड कोर्स ही होते हैं, I S course, उनका साइट पे क्या काम होता है वो ज़रूरत पड़ेगी, वो आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे। ये सीख के रखो। और अगर आप साइट, मतलब मोस्टली सब चीज़ें क्या होती हैं, इंडियन स्टैंडर्ड कोड ने सब कुछ बना के रखा है, आपको सीखना है, पढ़ना है। फिर अगली चीज़ जो होती है बार बेंडिंग शेड्यूल काफ़ी ज़्यादा है, बीवीएस, ये प्लानिंग में, बिल्डिंग में हर जगह काम आती है, बीवीएस सीख लो। ड्राइंग कैसे पढ़ते हैं और डिज़ाइन कैसे करते हैं, बेसिक ये सीख लो। एस्टिमेशन और बिलिंग कैसे करते हैं ये सीख लो। क्वालिटी कंट्रोल कैसे करते हैं ये सीख लो। और ऑन फील्ड मैनेजमेंट, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि ऑन फील्ड मैनेजमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर साइट पे आपको मैनेजमेंट करना आ गई तो सब कुछ आ गया, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ वही होती है। क्योंकि साइट पे जाके स्किल्स तो सीखते रहोगे साथ साथ में, लेकिन मैनेजमेंट करना, कितनी लेबर आपको हैंडल करनी है, कहाँ लेबर लगानी है, सुपरवाइजर को क्या कमांड्स देनी है, फोरमैन को क्या समझाना है, सुपीरियर को क्या बताना है, ये सब चीज़ें आपको आनी चाहिए। सीखते रहो तो बढ़ते रहोगे। दस स्किल्स हैं, ये आपको जब जॉब लग जाएगी तब भी काम आएंगी, अगर जॉब नहीं लगी है तब भी काम आएंगी। ये सीखते रहो यूट्यूब पे हमारे, मैं बोल रहा हूँ जो फ्रेशर्स हैं ना, आठ सौ नौ सौ वीडियोज़ हैं मेरे चैनल पे, civil site visit पे आठ सौ नौ सौ ये वीडियोज़ देख लो। फिर हमारे civil engineer Sharma ji channel पे, उस पर भी काफ़ी वीडियोज़ हैं। Pareeksha Job Update एक चैनल है हमारा जिसमें इंटरव्यू क्वेश्चन, वो सब देख लो, काफ़ी चीज़ें सीख लोगे। ठीक है, आज के लिए अलविदा लेता हूँ और चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। Thank you.